Amazfit ने अपना एक नया smart watch इंडिया में launch कर दिया है जिसका नाम है Amazfit BPU उनकी जित्ती भी smart watches हैं उनके जो display हैं काफी bright होते हैं और outdoor पर भी काफी अच्छी performance के लिए जाने जाते हैं दोस्तो Amazfit BPU पर आपको 9 दिनों का battery backup मिल जाता है उसका कारण ये है कि इस पर massive काम किया गया है और इसके display को बहुत ज़्यादा बहतर बनाया गया है पिछली कुछ watches के compare to तो चलिए दोस्तो Amazfit BPU का unboxing कर लेते हैं आपको बता दूँ price बहुत ही अच्छा है इसका introductory price जो है 3499 इसका रखा गया है और बहुत सारे features से इस watch को पहली बार launch किया गया जो आप box के side में भी देख सकते हैं फिलाल चलिए शुरू करते हैं unboxing और देख लेते हैं आखिर Amazfit BPU क्या-क्या offer करता है और क्या-क्या product इसके अंदर क्या-क्या जो SSR essence के अंदर मिल जाती है चलिए इसको open कर लेते हैं दोस्तो इसको open करते हैं तो इसकी packing आपको मिल जाती है लेकिन जैसे हम इसकी packing को open करते हैं तो यहाँ पर कुछ pamphlet से इसको मिल जाते हैं user manual है जो आपको बताएंगी कि इसको कैसे activate करके pair करना है आपके mobile phone से वहीं यहाँ पर आपको smart watch मिल जाता है और smart watch की बात करें तो दोस्तो काफी अच्छा smart watch जो है इसका दिया गया है और इसकी display तो दोस्तो यह की मानिए बहुत बैठर display है और पीछे की तरफ आपको heart rate sensor भी दिये गया है दोस्तो इससल अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर और क्या-क्या मिल जाता है आपको इसको side में रखते हैं तो दोस्तो यहाँ पर आपको मिल जाता है इसका dock इसका charging dock यह USB है और यहाँ पर यह आपको magnetic जो है वो process मिलता है यानि कि आपको क्या करना है बस यह आपको touch करना है और यह अपना आप यहाँ पर इस पर चिपक जाता है आपके चार्जिंग पर आप यह देखिए बस आपको इसको हटाएंगे फिर लगाएंगे आपको यह automatically लग जाता है तो आपको यहाँ पर अगर आप इस watch को लेते हैं खरीते हैं तो यहाँ पर आपको यह problem खतम हो जाती ह है दोस्तों के स्टैप्स को आप आसानी से हटा सकते हैं और जो सिलिकॉन में इसके जो है स्टैप्स दिये गए हैं और आप इसमें colors के option भी select कर सकते हैं इसमें बहुत सारे faces जो है ओट लेडी जो है इसमें प्री इंस्टॉल दिये गए हैं आपको क्या करना है बस इसकी स्क किया गया है और बहुती पढ़िया displays पार इसको दिये गई है दोस्तों यहाँ पर आपको zap करके mobile application है उसको install करना पड़ेगा install करने के बाब में जब connect हो जाएगी तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारी चीजे हैं जैसे आप उपर की दरफ देख सकते हैं आपर आप बैटरी का लेवल भी बता रहे है कि फिलाल बैटरी की इतनी चार्ज है और वहीं अगर सिस्टम के अंदर जाते हैं तो बहुत सारे जो watch के faces हैं वो भी हाँ पर आपको मिल जाते हैं और आप इनको download भी कर सकते हैं और यहीं से ही अपने smart watch पर लगा भी सकते हैं बस आपको क स्क्रीन के feature तो आपको अधिकतर smart watches में मिली जाते हैं उससाल अब भी हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर और भी बहुत सारे फीचर चाहिए जैसे weather है, alarm clock है और world clock भी आपको मिल जाता है यह आपकी heart rate को monitor कर सकता है उसे के साथ साथ आपकी sleep को भी monitor कर सकता है बस आपको क्या and settings को on करना है तो दोस्तों यहाँ पर आपको home screen देखने को मिलती है उसको press करके रखेंगे दोस्तों तो आपको skin के options मिल जाते हैं जो आप अपनी मर्जी के साथ स्कीन लगा सकते हैं फिलाल अगर बात करें नीचे की तरफ slide करें तो आपको कुछ और options भी मिल जाते हैं आप आपको display मिल जाती है, brightness आप अपने हिसाब से select कर सकते है, night mode select कर सकते हैं और नीचे से scroll करेंगे तो आपको message notifications का option भी मिल जाता है, side में आपको calories वगएरा जो आपके activity goals हैं वो आप यहाँ पर आपकर monitor कर सकते हैं उनको देख सकते हैं, वहीं आपको अगले goal में यानि कि अप आपको heart rate monitor भी मिल जाता है और आपके जो spo2 है वो भी आपको मिल जाता है, तो यहाँ पर दो options आपको पास में अच्छे मिल जाते हैं जैसे आपका oxygen rate monitor करता है और आपका heart rate monitor करता है, यहाँ आप अपने PIA को set कर सकते हैं, goal को set कर सकते हैं और यहाँ पर आपको weather का option भी दोस के अंदर आपको सारे दिन की activity आपको दिखा देगा यहीं पर आपको sleep का option भी मिल जाता है दोस्तों और यह sleep का option आप अपने phone की setting में भी देख सकते हैं exercise में भी आपको तकरीबन 22 mode आपको मिल जाते हैं जो की बहुत अच्छा feature है और आपको अधिकतर जितने भी mode से हो सब मान कितनी burn की है वो मिलेगा और आपने average speed क्या रखी थी वो भी बताता है heart rate monitoring जो है दोस्तों 24 hours आपको मिलती है यानि कि live heart tracking आपको मिल जाएगी जो कि आपको पूरे दिन की activity को monitor करेगी सबसे बढ़िया feature मुझे इसका SPO2 यानि कि आपके शरीर का oxygen rate जो है वो आपको बताता है यह सबसे ज़्यादा जुरूर है दोस्तों आज की तारिंग में जिस तरह के से COVID-19 फैला हो तो यहाँ पर आपको जो आपको oxygen level है लगातार चेक करता है जो कि अच्छा है यह अपर breathing exercise जो है वो भी आप कर सकते हैं और अपनी cycle tracking को भी आप monitor कर सकते हैं उसके अलग alarm set करेंग तो यहाँ पर आपको vibration के थूँ आपको alarm आपको बता देगा कि भी आपने जो alarm set किया था वो भी है और साथ में setting के options है जहाँ पर watch faces और साथ में आपको smart log और दूसी चीज़े वो भी आपको मिल जाते हैं जब आप smartwatch को use करेंगे तो आप पाएंगे इसको दूसरी बहुत स जो दूसरी watches के मुकाबले मैं समझता हूं preferable watch है और वैसे भी introductory price 3499 रुपे मैं समझता हूं बहुत जादा कम है जो कि अभी तक दूसरी watches के मुकाबले आप compare करेंगे तो खरीदने में जादा बहतर आपके लिए हो सकता है compared to दूसरी smartwatches दोस्तो आप इस smartwatch को Amazon से खरी सकते हैं 3499 में तो वीडियो कैसे लगी मुझे बतायागा जरूर और अगर आपको अच्छे लगती है दोस्तो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक तो जरूर करेगा और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेर करती जगा जो एक अच्छे smartwatch की तलाश में है आप सभी के प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद